Welcome to Mode with food by Priyanka. Mahashivratri के पावन अवसर पर आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ व्रत की रेसिपी। मखाने का रायता या चाट कहें और fruit chat, बहुत ही हेल्दी रेसिपी है और बनाना बहुत ही आसान है। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। चलिए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले मखाने को हम करेंगे ड्राई रोस्ट लो फ्लेम पे। पाँच से सात मिनट लगते हैं। मखाना बहुत ही हेल्दी फ़ूड होता है और अगर आप डाइट कॉन्शियस हैं तो आप मखाने का यूज़ करें। पाँच से सात मिनट के बाद इसे दबा के चेक कर लें, अगर ये क्रैक किया it means done. अब एक बोल में दही लेंगे। दही घर का जमाया या बाहर का भी हो, मार्केट का, तो फ्रेश होना चाहिए। इसमें थोड़ा सा दूध मिला लें। दूध इसलिए ताकि मखाने अच्छे से सोख हो जाए। पीसी हुई चीनी और नमक। इसके बाद इसमें भुना हुआ जीरा डाल दें। साथ में डाल दें लाल मिर्च आपके स्वाद के हिसाब से। अच्छी तरह से इसे विस्क कर लें। अगर आप नमक नहीं खाते व्रत में तो नमक स्किप कर सकते हैं। नमक मैंने यहाँ Sendha namak डाला है। इसके बाद इसमें मखानों को डाल के अच्छी तरह से इसे मिक्स कर दें और इसे रेस्ट करने के लिए 15 से 20 मिनट के लिए रख दें ताकि दही अच्छे से सोख हो जाए। इसके बाद इसमें डाल दें अनार के दाने और गार्निश कर दें इसे धनिया पत्ती के साथ। तैयार है आपकी मखाने की चाट कहें या मखाने का रायता। अब चलिए बनाते हैं दूसरी रेसिपी। मैंने ये व्रत की जो रेसिपी दोनों लाई है, ये बिना ऑयल की रेसिपी है। ऐसा मुझे लगता है कि व्रत में जब हम व्रत कर रहे हैं तो पेट को भी आराम मिलना चाहिए ऑयल से, तो इसके लिए ये मैंने दो रेसिपी लाई है। यहाँ मैंने fruits, केले, ग्रेप्स, इन सबको अच्छी तरह से धो के छोटे पीसेस में कट कर लिए हैं। साथ में अनार लिया है, उसके भी सीड्स निकाल लिए हुए हैं। आप अपने हिसाब से जो fruits भी लेना चाहें आप ले सकते हैं। अब बनाते हैं इसकी ड्रेसिंग। नींबू का रस निकाल लें। इसके बाद उसमें डालें भुना हुआ जीरा, Chilli flakes आपके स्वाद के हिसाब से, काली मिर्च भी आपके स्वाद के हिसाब से और Sendha namak. और इसमें मैंने डाला है honey, बहुत ही अच्छा फ्लेवर देता है honey. और अच्छी तरह से इसे शेक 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 कर लिया और हमारी ड्रेसिंग तैयार हो गई। सारे fruits को एक बोल में ट्रांसफ़र कर लें। यहाँ मैंने केला, ग्रेप्स, अनार, इसके ऊपर मैंने डाल दी ये ड्रेसिंग और अच्छी तरह से मिक्स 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 कर लिया। और तैयार हो गई हमारी super tasty, super healthy recipe vrat के लिए ये fruit chat और साथ ही मखाने की चाट कहें या मखाने का रायता कहें, दोनों बहुत ही यमी होते हैं, अमेजिंग टेस्ट होता है। बनाना भी बहुत ही आसान है, झटपट से बना लें, अगर गेस्ट आए उनको भी सर्व करें और खुद भी खाएं, फैमिली को खिलाएं, एंजॉय करें। आप सबको महाशिवरात्रि की फिर से बहुत बहुत शुभकामनाएं। Thanks for watching.